Hello my YouTube family, welcome back on my channel that is Style by Bhumika और मैं हूँ आपकी दोस्त भूमिका। आज मैं आपको ये makeup look create करके बताऊंगी जो मैंने अभी किया हुआ है, और इसके साथ मैं पूरा अटायर भी बताऊंगी because अब ganesh chaturthi आने वाली है और जितने भी महाराष्ट्रियन या मुंबईयन लोग होते हैं, जिसे मुंबईयन भी कहते हैं, अगर मैं गलत हूँ तो माफ़ करिएगा, वो लोग ऐसे ही लुक क्रिएट करते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर करती हूँ। I hope आपको पसंद आएगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। Let's start. सबसे पहले मैं आपको makeup बताऊंगी, उसके बाद HAIRDO और सबसे लास्ट में महाराष्ट्रियन साड़ी को कैसे ड्रेप करते हैं वो बताऊंगी। सो लास्ट तक video देखना मत भूलना। यहाँ पे मैं निविया का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। इससे पहले मैंने एक आइस क्यूब से अपने फेस का मसाज किया था। उसके बाद मैं निविया का ही लिप बाम यूज़ कर रही हूँ। अपने फेस को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप कोई सा भी ब्रांड यूज़ कर लो, makeup करते हो तो आपकी फेस ज़रूर डैमेज हो जाती है कहीं ना कहीं। और फिर मैं लैक्मे का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। मैं थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में प्रेफर करती हूँ, आप जैसा चाहो वैसे कर सकते हो। और उसके बाद हल्के हाथों से मसाज सा कर लीजिए। और इसके बाद एक मुझे ऐसा मैंने एक्सपीरियंस किया कि अलग सा ग्लो हो जाता है। आप ज़रूर बताना आपको कैसा लगता है। उसके बाद फिटमी का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, टेन शेड में है। और मैं मेरे जहाँ जहाँ पे मुझे लगता है लाइक मैं डार्क सर्कल्स हैं तो मैं वहाँ पे अप्लाई करती हूँ, नोज़ पे, चिन पे और हल्का सा फोरहेड पे, ठीक है। उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। और आप कोशिश करो अच्छे से ब्लेंड करो, वरना अगर कहीं भी रह जाता है तो वो कीकी सा लगता है, ठीक है। उसके बाद फिर मैं कॉम्पैक्ट यूज़ करूँ कर रही हूँ। ये कॉम्पैक्ट एक्चुअली लोकल है, सो मैं इसलिए इसका नाम मेंशन नहीं करती, क्योंकि मुझे लगता है कि आपकी स्किन कैसी है वो मैं जानती नहीं हूँ, और अगर मैंने आपको रिकमेंड कर दिया और आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट हुआ तो वो सही बात नहीं होगी, ठीक है। तो आपके पास और आपके स्किन को जो सूट करता है वो लो। जहाँ जहाँ पे आपने कंसीलर यूज़ किया हुआ है, मतलब अप्लाई किया हुआ है, वहाँ पे लगा लो ताकि ये सेट हो जाए आ, मतलब कंसीलर सेट हो जाए। उसके बाद मैं अपने आई शेडो पैलेट में से क्रीम कलर ले रही हूँ बेस के लिए और मैं सिर्फ अपने आईलिड एरिया को ही आ, मतलब आईलिड एरिया का ही makeup करूँगी। तो मैं अपने हाथों से करती हूँ because मुझे ब्रश से आ, आता नहीं है और मैं कर नहीं पाती क्योंकि वो इधर उधर हो जाता है और because मैं प्रोफेशनल नहीं हूँ। उसके बाद मैं पिंक कलर ले रही हूँ अपने आई शेडो पैलेट में से और फिर मैं अपने आईलिड एरिया पे makeup कर रही हूँ। आप मुझे ज़रूर बताना आपको मेरे videos कैसे लगते हैं। और लास्ट में मैंने अपने आई शेडो पैलेट में से गोल्डन ग्लिटर कलर लिया है। और प्लीज़ मुझे, जैसा कि मैं बोल रही थी कि आप मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरे videos कैसे लगते हैं और अगर अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स फैमिलीज़ के साथ शेयर करिए और प्लीज़ मुझे ढेर सारा सपोर्ट करिए। उसके बाद आपने जहाँ जहाँ पे कॉम्पैक्ट यूज़ किया था वहाँ से आप इसे क्लीन कर लो because अब तो सेट हो चुका होगा। फिर मैं ये मेबलिन का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। और आप मुझे प्लीज़ सजेस्ट किया करो, अगर आप सजेस्ट करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा कि मैं अगर कोई गलती कर रही हूँ या मुझे और क्या करना चाहिए। और अब मैं यहाँ पे सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइट का। मैं आईब्रो को अपनी आईब्रोज़ को फिल नहीं करती because मेरे फेस, मुझे ऐसा फील होता है कि मेरे फेस को सूट नहीं करता। फिर मैं ब्यूटी ब्लेंडर पे ही लेके कर रही हूँ because मेरा ये सेटिंग स्प्रे टूट गया है। और उसके बाद मैं ये वेट एंड वाइट का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। वैसे मैं, आपने मेरी पहले videos देखी होगी तो मैं डायरेक्ट अप्लाई करती थी, इस बार मैंने अपने फिंगर्स पे लेके किया और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट आया है, जैसा कि अभी आप देखोगे। उसके बाद फिर से मैं सेटिंग स्प्रे ब्यूटी ब्लेंडर पे लेके और टैप टैप कर रही हूँ और लास्ट पे मैंने ब्रश पे हल्का हल्का सा लेके और फिर से अपने चीक पे, नोज़ एरिया पे, जहाँ जहाँ भी मुझे ज़रूरत थी वहाँ पे लगा लिया। और मेरा यहाँ पे पोपट हो गया है कि मैंने ब्लश लगाना भूल गई। मैं अक्सर मैं ऐसी कोई ना कोई स्टेप में खाई जाती हूँ, तो मैं अभी लगा रही हूँ। और मैंने जो हाइलाइटर यूज़ किया है उसका रिकॉर्डिंग नहीं डाली है इसमें, ठीक है। सो ये है। और इसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट महाराष्ट्रियन अगर आप अटायर ले रहे हो तो उनका टीका होता है जो कि चांद की डिज़ाइन का होता है, ठीक है। तो मैं आई शेडो पैलेट में से ही रेड कलर को लेके और इस ब्रश की हेल्प से ड्रॉ कर रही हूँ।
अगर आपको मार्केट में रेडीमेड मिल जाता है तो अच्छा है, वरना आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हो। उसके बाद मैं ये लैक्मे का क्रेयॉन ले रही हूँ, ये न्यूड शेड में है और इसे अप्लाई कर रही हूँ। मैं बहुत मिनिमल makeup करना पसंद करती हूँ, बहुत नेचुरल सा, कोशिश तो यही रहती है। और उसके बाद मैं ये वेट एंड वाइट का lip gel liquid form I think इसे कहते हैं, वो यूज़ कर रही हूँ। ये भी न्यूड कलर में ही है। उसके बाद मैं इस पर हल्का हल्का हाइलाइटर लगा दे रही हूँ, जिससे कि ये थोड़ा सा शाइनिंग सा हो जाए। ठीक है, बताना आपको कैसा लगा मेरा ये लुक। और अब मैं HAIR DO के लिए सिंपल क्या करूँगी, पहले पूरे बाल पीछे की ओर ले जा रही हूँ, उसके बाद बीच से कोम करके बीच की मांग निकाल लूँगी, पार्टीशन जिसे कहते हैं। उसके बाद जस्ट पीछे ले जाके सिंपल जो जूड़ा होता है नीचे की ओर वो बनाऊँगी, क्योंकि आपने अगर देखा होगा महाराष्ट्रियन लुक को तो वो जूड़ा ज़रूर बनाते हैं, भले अलग-अलग तरीके का होता है पर वो जूड़ा बनाते हैं। और अगर आपके पास गजरा है तो बहुत ही अच्छा। मैं यहाँ एक ब्लैक हेयर बैंड ले रही हूँ और कोशिश करिए ब्लैक ही हो, क्योंकि वो हाइड कर देता है। और इससे फिर मैं सिक्योर कर ले रही हूँ। और अगर प्लीज़ अगर आपके पास जूड़ा है तो आप ज़रूर लगाना, वो बहुत प्यारा लगता है। और फिर मैं थोड़ा सा वॉल्यूम देने के लिए अपने बालों में पीछे एक एक पिन लगा लूँगी दोनों साइड। एक्चुअली मेरे पास ज़्यादातर चीज़ें इसलिए नहीं होती because मैं ऑन the spot मेरे को आइडिया होता है और मैं बस बनाना शुरू कर देती हूँ जो जो चीज़ें हैं मेरे पास उससे। आपको बिलीव नहीं होगा जो मैंने यहाँ पे ड्रेप करने के लिए कपड़ा यूज़ किया है वो सूट का कपड़ा है। <laughs> और अब मैं यहाँ पे, अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी हुई है ज्वेलरी कलेक्शन की, नहीं देखी है तो अभी जाके देख लो। तो उसमें ये लक्ष्मी टेंपल करके एक मैंने आपको नेक सेट दिखाया था, उसमें से ये इयरिंग पहन रही हूँ। मुझे लग रहा है मेरे को इसका नेकलेस भी लेयर कर लेना चाहिए था तो और प्यारा लगता। फिर मैंने यहाँ पे ये नथ पहन ली, एक्चुअली ये नथ नहीं है, एक इयरिंग्स थी, तो उसको मैंने तोड़ के बना लिया because मेरे पास तो थी नहीं। अगर आपके पास ट्रेडिशनल नथ है तो बहुत बढ़िया। अब मैं आपको बता रही हूँ ड्रेप करना। आपको क्या करना है, अपने लेफ़्ट हैंड साइड से डेढ़ मीटर कपड़ा छोड़ना है, ठीक है, अपने लेफ़्ट हैंड साइड से। उसके बाद राउंड करके यूँ लेके जाना है जैसा मैं लेके जा रही हूँ। उसके बाद यूँ नॉट बना देनी है, ठीक है, यूँ नॉट बांध लेनी है और अच्छे से, ताकि वो सिक्योर रहे, खुले नहीं, आपको ये ध्यान देना है, ठीक है। और इसके बाद ये जो नॉट में आ, आगे पीछे कपड़े रह जाते हैं ना, वो मैं अंदर की ओर टक कर रही हूँ और हाइड कर दे रही हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपने लेफ़्ट हैंड साइड में कपड़ा छोड़ रखा हुआ था उसे अपने पैरों के बीचों बीच से ले जाके लेफ़्ट हैंड साइड से ही ऊपर की ओर निकालना है, जैसा कि आप देख रहे हो, ठीक है। उसके बाद आपको यूँ जो कपड़े बचे थे उनकी यूँ प्लेट बना लेनी है और यूँ पीछे ले जाके टक कर देना है। आपको दो तीन बार लगेगा ऐसा करने में, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा, ठीक है। मुझे भी हुआ था, बिकॉज़ मैं अगर कर सकती हूँ तो आप ज़रूर कर सकते हो, ठीक है। और ऐसे ही राइट हैंड साइड में भी करना है, पर उससे पहले जो आप पीछे टक किया है ना, आपने प्लेट बना के उसमें देखोगे इस तरह का, जैसे मेरे में कपड़े बचे हैं वैसे आप में भी ज़रूर बचेगा। तो आपको उसको छोटी छोटी सी प्लेटें बना के आगे की ओर टक कर लेना है, ठीक है। पर मैं अभी ये रफली कर रही हूँ, एंड में मैं इसे क्लियर अच्छे से करूँगी, ठीक है। फिर आपको सेम वही राइट हैंड साइड वाले लेग में भी करना है, बीच में से कपड़ा ले जाके लेग के बीचों बीच से, जैसा मैं लेके जा रही हूँ, और ऊपर की ओर ले आना है, ठीक है। ये आपका पल्लू होगा, ठीक है। अब मैं जो आपको बताया था कि लेफ़्ट हैंड साइड में जो ऊपर की ओर कपड़ा बचा हुआ था, जिसे मैंने आगे की ओर प्लेट बना के टक किया था, उसे मैं फिर से अब सही करूँगी और आई थिंक आपको भी करना पड़ेगा। अभी मैं खुद इतनी कंफ्यूज थी इसे करते हुए, ठीक है। अब आप जैसे देख रहे हो मैं बहुत छोटी छोटी सी प्लेट्स बना रही हूँ, आपको ऐसी ही प्लेट्स बनानी है और यूँ जैसे अभी आप देख रहे हो इस तरह से आपको आगे ला के प्लेट्स बना के टक कर लेना है अंदर की ओर, ठीक है। सी प्लेट्स बन गई ना। अगर आपकी बॉर्डर वाली साड़ी है, जैसा कि मैंने यहाँ पे ये जो इमेज लगाई हुई है जिसमें इन्होंने बॉर्डर वाली साड़ी पहनी है, तो और प्यारा लुक आएगा, बिकॉज़ ये मैंने आपको पहले ही बताया था ये सूट का कपड़ा था तो मैंने उससे ही आपको ड्रेप करके बता दिया। अगर आपके पास सिल्क की साड़ी है बॉर्डर वाली तब तो बहुत प्यारा लगेगा, जैसा कि आप देख रहे हो इन मैम ने पहना हुआ था, ठीक है। और अब आपको जो आपने पल्लू राइट हैंड साइड के लिए निकाला था उसका प्लेट बना लोगे, जैसा आप नॉर्मल साड़ियों में बनाते हो, और बस ऐसे प्लेट बना के छोड़ दोगे, ठीक है। और अब आपको अपने आ, आ, जो आपने प्लेट्स बनाई है उसे वहाँ ऊपर शोल्डर की ओर सिक्योर कर लेना है पिन से।
सी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना कि मैंने आ, ये महाराष्ट्रियन जो ड्रेप होती है साड़ी वो अचीव कर पाई हूँ या नहीं, ठीक है। और उसके बाद अब मैं थोड़ा सा और ट्रेडिशनल लुक लाने के लिए ये रिंग वेयर कर ली है और उसके बाद ये बैंगल ले लिया है। बैंगल क्या ये कड़ा है, ठीक है। और फिर मैंने इसमें एक ट्विस्ट डालने के लिए इसी सूट के कपड़े का दुपट्टा था उसे रख लिया अपने उसी शोल्डर पे। और देखिए कितना प्यारा लुक लग रहा है। होप आपको मेरा ये पूरा अटायर अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और love you.
So I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, जो मैंने महाराष्ट्रियन लुक में साड़ी ड्रेप करने की कोशिश की, वो मैं अचीव कर पाई हूँ और आपको सही तरीके से बता भी पाई हूँ कि इसे कैसे ड्रेप करते हैं। और ये लुक भी आपको पसंद आया हो, अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। जो लोग नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और जो कर चुके हैं उनके लिए थैंक यू, जो अभी भी करेंगे उनके लिए भी थैंक यू. और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, lovelove. और हाँ, हैप्पी ganesh chaturthi आप सब लोगों को, और भगवान गणेश जी आप सब लोगों के लाइफ में अच्छी खुशियाँ लाएं, समृद्धि लाएं, बस यही कामना करती हूँ। और धन्यवाद।